दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ecs T10 tournament के एक और मुकाबले के बारे में जो खेला जाएगा CLI vs HIS के बीच में। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करें पिच के बारे में, वैसे तो यहाँ की जो पिचेज होती है वो हमेशा बैटिंग फ्रेंडली पिच रहती है, लेकिन पिछले कुछ मैचेस से हमने देखा है जो गेंदबाज है दोस्तों वो यहाँ पे काफ़ी अच्छा एडवांटेज है वो पिच से उठा रहे हैं। पिछले खेले गए पाँच मैचेस के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है वो 93 का रहा है, जिसमें से दो मुकाबले हैं वो चेस करने वाली टीम ने और तीन मुकाबले पहले बैट करने वाली टीम ने विन किए हैं। सबसे पहले HIS के बारे में बात करें, अब तक दो मुकाबले खेले हैं दोस्तों, दोनों के दोनों मुकाबले हार कर आई है। टीम की ओर से बी खालिद और ए उल हक आपको ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं। वैसे दोस्तों ECS के अंदर बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी फिक्स नहीं रहता है, यहाँ पर आपको कोई भी पॉसिबल सेंस देखने को मिल सकता है। सबसे पहले बी खालिद के बारे में अगर बात करें दोस्तों तो इस टूर्नामेंट में जीरो और छः किया है, पूरी तरह से फ्लॉप रहे हैं, लेकिन लास्ट जो टूर्नामेंट था T10 का उसमें उन्होंने सात मैचेस के अंदर एक सौ सत्तावन रन बनाए थे। तो बी खालिद दोस्तों कभी भी बड़े रन यहाँ पे लगा सकते हैं, पावर हिटर बल्लेबाज हैं। इनके बाद ए उल हक हैं जो कि पहले मैच में नंबर चार पर खेले, लास्ट मैच में ओपन किया, लेकिन दोनों ही मैचेस के अंदर अपना खाता नहीं खोल पाए। लेकिन प्लस पॉइंट ये रहेगा कि बैटिंग के साथ दो ओवर गेंदबाजी करेंगे। पहले मैच में अट्ठाईस रन देकर जीरो विकेट, तो लास्ट मैच में दो ओवर में पंद्रह रन खर्च करके इन्होंने तीन विकेट निकाले। और पिछले सीजन में दोस्तों इन्होंने सात मैच खेले थे जिसमें छिहत्तर रन बैट के साथ बनाए थे और पाँच विकेट गेंदबाजी में निकाले। इनके बाद दोस्तों हीरा लाल है जो कि एक पावर हिटर बल्लेबाज और विकेट टेकिंग गेंदबाज भी है, वन डाउन बैटिंग करने वाले हैं। पहले मैच के अंदर उनचास रन पे नाबाद रहे और दूसरे मैच के अंदर ग्यारह रन बनाए। बैटिंग के अलावा दोस्तों पहले मैच में दो ओवर में सोलह रन देकर इन्होंने दोस्तों दो विकेट निकाले थे। लास्ट मैच में दो ओवर डाले, इसमें एक मेडन भी था और चौदह रन खर्च के यहाँ पे विकेट नहीं मिला। हालांकि हीरा लाल दोस्तों बिल्कुल एक पावर हिटर बल्लेबाज हैं, कभी भी दोस्तों गेम चेंजर प्लेयर बन सकते हैं, तो बिल्कुल आप अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना के चल सकते हैं। इनके बाद एस शहजाद है, पहले मैच में बैटिंग नहीं आई, दूसरे मैच में नंबर चार पर आए थे, तीन रन बनाए इन्होंने। बैटिंग के अलावा दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं। पहले मैच में दो ओवर चौबीस रन जीरो, दूसरे मैच में दो ओवर में उन्नीस रन देकर एक विकेट निकाला था। पिछले टी टेन टूर्नामेंट में सात मैच में सात विकेट हैं और टी ट्वेंटी के अंदर आठ मैच में नब्बे रन प्लस सात विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं। एम आयुब एक एवरेज परफॉर्म प्लेयर है, ओवरऑल रिकॉर्ड इनका कहीं अवेलेबल नहीं है। नंबर पाँच पे बैटिंग आई थी, लास्ट मैच में एक रन बनाया। इनके बाद आई हुलक है, नंबर पाँच और छः पे बैटिंग करेंगे। पहले मैच में एक रन पे नाबाद, तो लास्ट मैच में नंबर छः पर आए थे, पाँच रन बनाए। गेंदबाजी में दो ओवर बारह रन एक विकेट और लास्ट मैच में दो ओवर में उन्नीस रन खर्च करके एक विकेट निकाला। इनके अलावा दोस्तों पिछले टी टेन के अंदर इन्होंने सात मैच में अड़तीस रन बैट के साथ और पाँच विकेट गेंदबाजी में निकाले थे। एम इरशाद नंबर सात पे बैटिंग करते हुए लास्ट मैच के अंदर चौदह रन बनाए। पिछले टूर्नामेंट में सात मैच में इन्होंने छत्तीस रन बनाए थे। इनकी दोस्तों बैटिंग काफ़ी लेट आती है, इसलिए दोस्तों आपको दिखेगा कि इनका जो स्कोर है कुछ ज़्यादा नहीं रहता है। एफ छठा है, नंबर आठ पे बैटिंग करते हुए लास्ट मैच में सात बनाए थे। टी के अंदर दोस्तों इससे पहले इन्होंने चार मुकाबले टी ट्वेंटी में खेले, वहां पर सिर्फ पंद्रह रन के नाम रहे हैं। ये अब्बास हैं, बैटिंग काफ़ी लेट आएगी तो ज़्यादा उम्मीदें रहेगी नहीं, लेकिन गेंदबाजी में दोनों मैच में एक एक ओवर इनसे करवा रहे हैं। पहले मैच में तो काफ़ी इनको मार पड़ी, बत्तीस रन खर्च किए, विकेट नहीं मिला। लास्ट मैच में एक ओवर में तेरह रन खर्च किया, यहाँ पर भी इनको विकेट नहीं मिल पाया। पिछले टूर्नामेंट के अंदर सात मैच के अंदर पाँच विकेट इन्होंने निकाले थे टी टेन में, और टी ट्वेंटी के अंदर ग्यारह मैच में पंद्रह विकेट इनके नाम है। तो गेंदबाज दोस्तों ठीक ठाक है, अगर दो ओवर कंप्लीट डालते हैं तो वहाँ पर विकेट की गुंजाइश बन सकती है। एस सिंह है, लास्ट मैच में नंबर दस पर आते हुए पाँच रन पे नाबाद रहे। इनके बाद एम अख्तर हैं जो कि दोस्तों पहले मैच के अंदर अवेलेबल नहीं थे, लेकिन लास्ट मैच के अंदर दोस्तों काफ़ी अच्छा उन्होंने प्रदर्शन किया। एक ओवर में मात्र दो रन खर्च करके दो विकेट निकाले। बैचेस के प्लेयर में दोस्तों यहाँ पे अलमदार हुसैन है जो अगर खेलेंगे दोस्तों तो एक ज़बरदस्त और गेम चेंजर प्लेयर हैं। पहला मैच खेला था वहाँ पर इन्होंने पैंतीस रन बैट के साथ बनाया और दोस्तों एक और गेंदबाजी करते हुए तेरह रन खर्च करके एक विकेट निकाला। तो खेलते हैं तो दोस्तों जरूर आप ट्राई करके कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। अब CLI के बारे में बात करें दोस्तों, तीन मुकाबले खेल कर आए हैं, एक मुकाबला विन किया है, दो मुकाबले ये हारे हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मोटिवेशन के लिए एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी जरूर दबा लें। तो CLI की ओर से दोस्तों बैटिंग ऑर्डर इनका भी पूरी तरह से कंफर्म नहीं है, कभी भी दोस्तों ये किसी को भी ऊपर ले आते हैं। ज़्यादातर आर सिकंदर है दोस्तों वो टीम के लिए ओपन करते हैं ए हुसैन के साथ में, लेकिन लास्ट मैच में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा चांस देखने को मिला। के सैफी के साथ इन्होंने ओपन करवाया था एस मोहम्मद से। के सैफी है दोस्तों एक एग्रेसिव टाइप के प्लेयर हैं, कभी भी रन लगा सकते हैं, कभी भी आउट हो सकते हैं। लास्ट मैच में चार, इससे पहले सत्ताईस और सत्रह रन बनाकर आए हैं। ऐसे मोहम्मद है, बैटिंग दोस्तों ज़्यादातर नहीं आती है। लास्ट मैच में सीधा पता नहीं कैसे इनसे ओपन करवाया, जहां पर ये अपना खाता नहीं खोल पाए थे। बैटिंग के अलावा दोस्तों दो ओवर गेंदबाजी जरूर करेंगे। पहले मैच में खेले नहीं थे, दूसरे मैच में दो ओवर अठारह रन एक और लास्ट मैच में दो ओवर में उन्नीस रन एक विकेट निकाला। तो गेंदबाजी के तौर पर एक अच्छी पिक रहेगी, लेकिन बैटिंग में मुझे नहीं लगता कि टीम इनसे एक बार फिर ओपन करवाएगी, क्योंकि ओपन में दोस्तों आर सिकंदर और यहाँ पे ए हुसैन आपको एक बार फिर से ऊपर नजर आ सकते हैं। इनके बाद यहाँ से ए साकुर हैं, ये भी दोस्तों एक एग्रेसिव टाइप के प्लेयर हैं, कभी भी आउट हो सकते हैं और कभी भी रन लगा सकते हैं। जब तक क्रीज पे रहेंगे दोस्तों अटैकिंग अंदाज में बल्लेबाजी करेंगे। पहले मैच में जीरो, दूसरे मैच में सैंतीस, तो लास्ट मैच में फिर अपना खाता नहीं खोल पाए। बैटिंग के अलावा पार्ट टाइम गेंदबाज है, पहले मैच में एक ओवर डाला, तेरह रन विकेट मिला नहीं, उसके बाद से अब तक गेंदबाजी नहीं करवाई गई। इनके बाद यहाँ से इरफान मोहम्मद है, नंबर सात और चार पे बैटिंग कर चुके हैं, छब्बीस रन पे नाबाद थे पहले मैच में और लास्ट मैच में नंबर चार पर आते हुए सत्रह रन बनाए। एन अहमद है, नंबर चार और पाँच पे बल्लेबाजी कर चुके हैं, लेकिन अभी तक दोस्तों बारह इनका टॉप स्कोर रहा है, कुछ खास बल्लेबाजी नहीं रही है। गेंदबाजी में पहले मैच में एक ओवर डाला था, छह रन जीरो विकेट, उसके बाद से गेंदबाजी भी नहीं करने को मिली। एम साबदार है, नंबर छः पे बैटिंग कर चुके हैं, अभी तक बैटिंग में कुछ खास इनका प्रदर्शन नहीं रहा है क्योंकि काफ़ी लेट आते हैं। बैटिंग के अलावा दोस्तों सेकंड लास्ट मैच में दो ओवर डाले, सत्रह रन खर्च करके एक विकेट निकाला। लास्ट मैच में दोस्तों इन्होंने सिर्फ एक ही बॉल डाली थी, छह रन इन्होंने खर्च किए, वहां पर इनको विकेट नहीं मिला और सामने वाली टीम यहाँ पे विन कर गई थी। तो टीम के ऊपर डिपेंड रहेगा दोस्तों इनसे कितने और गेंदबाजी करवाते हैं। आर सिकंदर है दोस्तों, ओपन भी कर लेते हैं और दोस्तों लास्ट मैच में सरप्राइज वाली बात थी कि इनको नंबर सात पर लेकर आए, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग आज आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। बैटिंग में तीन, दस और लास्ट मैच में बीस रन पे नाबाद और बैटिंग के अलावा बेहतरीन विकेट टेकिंग गेंदबाज भी है। पहले मैच में तीन, दूसरे मैच में दो और लास्ट मैच में एक, अब तक तीन मैच में छह विकेट निकाल चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे के लाल के बाद एक और अच्छी पिक यहाँ पे रहेगी। दोनों के सिकंदर और लाल दोनों जबरदस्त पिक यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन में आपके लिए बनने वाले हैं। ये सफाकत है, एवरेज परफॉर्म प्लेयर हैं, अभी तक सुपर फ्लॉप रहे हैं। ए हुसैन है, दो मैच में ओपन किया, सोलह और आठ बनाए। लास्ट मैच में बैटिंग में मौका मिला नहीं तो टीम ने इनसे एक और गेंदबाजी करवाई, वहां पर इन्होंने ग्यारह रन खर्च किए, विकेट यहां पर इनको नहीं मिल पाया। तो गेंदबाजी डाउटफुल रहेगी, बैटिंग में हो सकता है इनको थोड़ा टीम प्रमोट भी कर दे। एन रजाक है, दो ओवर कंप्लीट करने वाले हैं, लेकिन अब तक तीन मैच में छह ओवर डाले हैं लेकिन कोई भी विकेट नहीं निकाल पाए। इनके बाद जैड नवाज आपको नजर आने वाले हैं, ये भी बेहतरीन विकेट टेकिंग गेंदबाज है और पिछले खेले गए तीन मैचेस के अंदर चार विकेट ये निकाल चुके हैं। मैचेस के प्लेयर में से दोस्तों जो भी कोई खेलेगा अपडेट आपको टेलीग्राम के अंदर मिल जाएगी और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर लिंक काम ना करे तो सीधा टेलीग्राम में जाके हमें सर्च कर सकते हैं। आपको टाइप करना है डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सीधा दोस्तों सर्च करके जुड़ जाना है टेलीग्राम के अंदर। अब दोस्तों सीधा बात करते हैं इस मुकाबले की हमारी स्मॉल लीग की टीम के बारे में। तो दोस्तों अभी के लिए विकेट कीपिंग में मैं कैश सैफी के साथ जा रहा हूँ, बाकी दोनों ऑप्शन दोस्तों कुछ खास नहीं रहने वाले हैं। बैटिंग के अंदर यहाँ से मैंने एम इरशाद, यहाँ से बी खालिद और नीचे के ऑप्शन में दोस्तों मैं यहाँ से आई मोहम्मद को ट्राई करके चल रहा हूँ। अगर दोस्तों अलमदार हुसैन खेलेंगे तो बिल्कुल आप इनको भी ट्राई करके चल सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में हीरा लाल हैं, एस राजा और यहाँ से मैंने दोस्तों एम अख्तर को ट्राई किया है। गेंदबाजी सेक्शन में बात की जाए दोस्तों तो पिच पिछले कुछ मैच से गेंदबाजों को अच्छा सपोर्ट करिए, तो मैं चार गेंदबाजों के साथ जाने वाला हूं। ए उल हक है, जैड नवाज है, आई उल हक है और नीचे के ऑप्शन से दोस्तों मैंने एस मोहम्मद को ट्राई किया है। अब दोस्तों इस टीम के अंदर आप देख सकते हैं जो भी कोई चेंज होगा दोस्तों आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। बाकी ये जो हमारी टीम है दोस्तों ये फाइनल टीम बिल्कुल भी नहीं रहेगी, क्योंकि फाइनल टीम दोस्तों टॉस के ऊपर डिपेंड रहने वाली है और टॉस के बाद जो भी अपडेट आएगा, जो भी इन्फॉर्मेशन होगी तो वो टीम आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो दोस्तों एस लाल और एस राजा दोनों आपके लिए अच्छी चॉइस रहेगी, दोनों को कैसे भी आप रिवर्स करके कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। बाकी ग्रैंड लीग के अंदर दोस्तों बी खालिद हैं, कभी भी रन लगा के दे सकते हैं आपको। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से के सैफी के ऊपर भी थोड़ा सा आप रिस्क उठाना चाहे तो उठा सकते हैं। बाकी मेरे जो ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग की टीम होगी वो भी आपको सीधा टेलीग्राम के अंदर मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद लगा है तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हर फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को बिल्कुल मिस मत करें। टाइप करें डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाएँ टेलीग्राम के अंदर। Thank you friends, all the best.